साथियों नमस्कार, kisan tak में आपका बहुत बहुत स्वागत बा। हम हैं ओम प्रकाश और आज हम बात करब प्याज के एक्सपोर्ट के लेकर के, प्याज के निर्यात के लेकर। प्याज के निर्यात जो है ये पाँच महीना से बंद रहा है, लेकिन मोदी सरकार ये चुनाव के बीच में, बीच चुनाव में एक ऐसा फैसला लेला जिससे किसान तो खुश भइबे कहीं, लेकिन ओकरे बाद एक और बड़ा एकर फायदा भइल कि जोन हमार सबसे बड़ा दुश्मन बा, अब हर चीज़ में टांग अड़ावाला Pakistan, वो Pakistan के बहुत बड़ा झटका लगल है, आर्थिक तौर पे बहुत बड़ा झटका लगल है। वो झटका कैसे लगल है कि समझने की ज़रूरत है। आ, साथियों, ये जो प्याज है, प्याज का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर जौन बा वो भारत बा, लेकिन चौथा बड़ा एक्सपोर्टर है जो निर्यातक है वो Pakistan है। लेकिन Pakistan जो है वो भारत के रास्ते में कई बार अड़ंगा डाले की कोशिश कराला, लेकिन यह बार उल्टा भइल काम। यह बार भारत सितंबर अगस्त से ही प्याज के दाम घटावे के चक्कर में, भारत जो घरेलू बाजार है उसमें महंगाई घटावे के चक्कर में प्याज के दामे पे हस्तक्षेप कैले भारत, तो ओकरे बाद Pakistan के बहुत फायदा एकर मिलल। काहे से सितंबर में वहाँ पे सिंध प्रांत में, जो सिंध प्रांत सबसे ज़्यादा Pakistan में प्याज पैदा करे वाला क्षेत्र है, वहाँ पे सितंबर में प्याज आवे शुरू हो जाला। लेकिन ये जो हमारे यहाँ जो ना भारत में वो अगस्त से ही प्याज पे उसके दाम का कंट्रोल कैले सरकार शुरू कैले। तो सबसे पहले चालीस परसेंट एक्सपोर्ट ड्यूटी लगावल गई अगस्त में, उन्नीस अगस्त के। ओकर बाद दाम नहीं काबू भइल तो फिर आठ सौ डॉलर का न्यूनतम निर्यात मूल्य लगावल गई। ओके सीधे भाषा में ही समझल जाए कि अगर आठ सौ डॉलर से कम दाम पर कोनो बाहर के समझौता हुई तो प्याज एक्सपोर्ट नहीं हो पाई, यानी आठ एक्सपोर्ट आठ सौ डॉलर से ज़्यादा पे एक्सपोर्ट भइल प्याज, ओकर दाम ओकरे बाद भी दाम नहीं घटल। तब सात दिसंबर के देर रात एक सरकार फैसला लेला कि प्याज एक्सपोर्ट पूरी तरह से बंद हो जाए। एकर फायदा Pakistan के मिलल, जो हमारे दुश्मन बा और बासमती चावल में बार बार अड़ंगा लगावाला और प्याज में भी बार बार अड़ंगा लगाता। तो उसके बाद Pakistan को बहुत फ़ायदा मिला। Pakistan में जो तीन सौ चार सौ रुपये तीन सौ चार सौ डॉलर पे जो प्याज बिकत रहा, वो Pakistan मलेशिया और दूसरे देशन के जो खाड़ी देश है उनके बारह बारह सौ डॉलर तेरह तेरह सौ डॉलर प्रति टन पे प्याज बेचले, यानी बहुत ज़्यादा दाम उसको मिला क्योंकि भारत से एक्सपोर्ट बैन रहा। तब एक्सपोर्ट बैन के वजह से उसको बहुत फ़ायदा मिला, Pakistan का बहुत ज़्यादा ओके फ़ायदा पहुँचल है।
अब मोदी जी एक ऐसा दांव चलना है कि मोदी जी की किसान तो खुश हो ही गए हैं महाराष्ट्र के, जौन के वजह से ये फैसला ले गए है. Pakistan के बहुत बड़ी आर्थिक चोट लगल है और वो चोट इतनी बड़ी है कि आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते. एक ही तीन दिन में, तीन दिन आज हो रहा, आज तीन दिन में एक टन पे तीन सौ डॉलर दाम कम हो गई है. साढ़े सात सौ डॉलर एक टन का दाम तीन तारीख के वहाँ रहा है, जौन अब घट के साढ़े चार सौ डॉलर तक हो गई है. साढ़े चार सौ से साढ़े साढ़े चार सौ से लेके चार सौ नब्बे डॉलर तक प्रति टन तक वहाँ भाव रह गई है. और ऐसा उम्मीद है कहीं से वहाँ का बलूचिस्तान बलूचिस्तान प्रांत जौन है, जौन दूसर का सबसे बड़ा प्याज उत्पादक है, वहाँ पे बम्पर पैदावार भइल है, पिछले साल से तीस परसेंट ज़्यादा पैदावार भइल है. तो ऐसे Pakistan के अब उम्मीद है कि बहुत ज़्यादा झटका लगी हमें जौन मोदी जी का ये दांव बा. तो मोदी जी एक दांव से किसानों को खुश कर देना, दूसरे दांव से Pakistan के चित कर दिए. Pakistan को बहुत बड़ा झटका लगा क्योंकि Pakistan जो है वो जब हमारे यहाँ हम अपने यहाँ प्याज एक्सपोर्ट बैन था तब वो पूरा जो भारत का बाजार रहा अंतर्राष्ट्रीय बाजार ऊपर पूरा कब्जा कर ले रहा। तो ओकरे बाजार पे कब्जा कैले से भारत के बहुत नुकसान भइल रहा. लेकिन अब जब सरकार कह दिला कि साढ़े पाँच सौ डॉलर प्रति टन पे हम एक्सपोर्ट कर सकीले, सारा भारत एक्सपोर्ट कर सकाला, तो ओकरे बाद Pakistan का चिंता बढ़ गई और के ई लगत है कहीं जो हम बाजार कब्जा कर ले वो कहीं ना कहीं आ, Pakistan ये भारत कब्जा कर ले। तो ऐसे डर के वो दाम लगातार घटावत है और जौन देश के भी वो एक्सपोर्ट करता है वो पर दाम काफ़ी कम कर दिला। तो ई तो Pakistan के बात ही बा, लेकिन उसे बड़ा फायदा भारत के किसानन के भइल है, महाराष्ट्र के किसानन के भइल है कि महाराष्ट्र के जो किसान हवन वो बहुत खुश बाटे हैं फैसला से। काहे से जौन अगस्त दो हज़ार तेईस से जौन दाम में उनका घटोतरी चलत रहल है, कम दाम मिलत रहल है, वो दाम अब जौन है उम्मीद बा कि उनके जौन लागत है ओकरे ऊपर दाम मिली। तो ये बहुत बड़ा फैसला बा भारत सरकार के ये चुनाव के बीचे में। और एक के साथे दू दू जो निशाना लगल है उससे भारत के लोग बड़ा खुश बाड़े एमे कि कैसे ये कुछ लोगों के मेहनत से एक साथे दू दू काम हो गई कि Pakistan जो इतना बड़ा बाधा बा हमारे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में, चाहे चीनी का व्यापार बा, चाहे प्याज का व्यापार बा, चाहे बासमती का व्यापार बा, सब में Pakistan एक बाधा बा, ओके बहुत बड़ी आर्थिक चोट लगल है और ऐसे देश के बहुत बड़ा वर्ग जो है वो खुश है। और एक और चीज़ एमे समझे वाले बात बा कि सिर्फ Pakistan नहीं और भी जितना देश हैं, मिस्र है या दूसर और चीन है, ये, ये भी बहुत बड़ा प्याज उत्पादक बाना दोनों देश। ये दोनों देशों में भी प्याज के दाम सौ से एक सौ पचास डॉलर तक कम हो गए। तब मोदी जी के एक फैसला जोन बा ये इतना बड़ा परिवर्तन लायल कि पूरी दुनिया में प्याज के जो अंतर्राष्ट्रीय मार्केट बा उनमें डाउनफॉल बा, उनमें गिरावट बा और सबसे बड़ी जो हाहाकार बा वो Pakistan में बा। एक सर्जिकल स्ट्राइक में Pakistan के पूरा प्याज मार्केट तहस नहस हो गई है और जो साढ़े सात सौ डॉलर तक का दाम कमात रहा है वो साढ़े चार सौ डॉलर पे आकर अटक गई बा और दाम और भी नीचे जाए। तो बहुत बहुत आप लोगन के धन्यवाद ये वीडियो देखे खातिर। अगले वीडियो में फिर ऐसे कोनो सब्जेक्ट लेके हम मिलब, तब तक के लिए धन्यवाद।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।